हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम है Raj Richhariya और आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आ गया हूँ एक नई वीडियो, नई उमंग के साथ एक नई खुशखबरी आप लोगों को देने के लिए। तो आप लोग जो सबसे ज़्यादा मेरी वीडियोस पर कमेंट करते थे कि कोई ऐसा उपाय बताइए जिससे कि महाराज जी से जल्द से जल्द मिला जा सके। कुछ लोग कमेंट्स करते थे कि मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ, मेरे घर में बहुत परेशानी है और महाराज जी के जो अभी दरबार थे वो सभी स्थगित चल रहे थे। टोकन भी नंबर लगभग दो और तीन महीने मतलब कि दिसंबर में जब टोकन डले थे तो अप्रैल तक के टोकन की जो लिस्ट है वो जारी कर दी गई थी। मतलब कि अब अप्रैल तक कोई भी टोकन वितरण नहीं होना है। तो इससे लोग कमेंट करते हैं कि कोई ऐसा उपाय बताइए जिससे कि महाराज जी से जल्द से जल्द मिला जा सके और उनकी समस्या का निवारण हो सके। तो आज की वो ये वीडियो आप लोगों के लिए ख़ास हो सकती है क्योंकि आज की इस वीडियो में महाराज जी ने खुद इसका समाधान कर दिया है और आप लोग खुद सुनिए महाराज जी ने भक्तों की इस समस्या को दूर करते हुए क्या कहा है। तो इसमें महाराज जी भक्तों की समस्या को ध्यान में रखते हुए एक नया निर्णय bageshwardham sarkar की तरफ से लिया गया है कि पहले क्या होता था कि यदि भक्त धाम पर आता था समय निकाल के, तो जिस दिन वह आता था तो उस दिन महाराज जी से नहीं मिल पाता था, या तो उसे टोकन लेना पड़ता था, तब जाके कहीं यदि उसका नंबर आता था तब वह महाराज जी से मिल सकता था, या जहाँ पर बिना टोकन का दरबार लगता था वहाँ पर वह महाराज जी से मिल सकता था। तो कुछ लोग तो कई महीनों तक महाराज के पीछे पीछे घूमते रहते थे, लेकिन फिर भी उनका नंबर नहीं लग पाता था। तो इसी समस्या को ध्यान में रखते हुए महाराज जी ने एक नया निर्णय लिया है कि अब प्रतिदिन, जी हाँ प्रतिदिन बागेश्वर धाम पर यदि महाराज जी उपस्थित रहते हैं तो उनकी उपस्थिति में दोपहर 12 बजे से 2 बजे तक आपको दर्शन, भभूति और अर्जी, वो भी बिना टोकन के, आप महाराज जी से मिल सकते हैं, बात कर सकते हैं। और इसके साथ साथ रात 8 बजे से और 9 बजे तक भी यही दर्शन, भभूति और अर्जी आप महाराज जी से ले सकते हैं और आप उनके दर्शन भी कर सकते हैं। आप पहले आते थे तो आपको भभूति भी नहीं मिल पाती थी, दर्शन भी नहीं हो पाते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। महाराज जी ने ये बड़ा निर्णय, तो अब आप लोग कभी भी बागेश्वर धाम पर जा सकते हैं समय निकाल कर, जब आपको समय हो आप बालाजी सरकार के दर्शन कर सकते हैं, bageshwardhamsarkar के दर्शन कर सकते हैं, अपनी अर्जी महाराज जी को सुना सकते हैं और भभूति भी आप महाराज जी से प्राप्त कर सकते हैं। तो आज की खुशखबरी कैसी लगी आपको कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि इसको लेकर आपका कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका जवाब देने का अवश्य प्रयास करूंगा। यदि आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं चैनल से, इससे कि यदि आगे भी मैं कोई अन्य अपडेट देता हूं तो आप लोगों तक उसकी सूचना सबसे पहले पहुंचे और आप वीडियो का आनंद ले सकें। तो जय बागेश्वर धाम की, जय बालाजी सरकार की। Thank you for watching.